हाय फ्रेंड्स, भरपूर स्वाद के साथ बिना उबाले, बिना किसी झंझट के जल्दी से झटपट बनेगा। तो फिर देर किस बात की, झटपट से बनाना स्टार्ट करते हैं पास्ता। कुकर में मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून ऑयल और बढ़िया से फ्लेवर के लिए मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून बटर। ये जैसे ही पिघल जाएगा उसमें मैं डालूँगी एक चॉप्ड अनियन और इसको हम चलाएंगे तीन से चार मिनट तक और जब तक ये हल्का सुनहरा ना हो जाए। साथ में ही फ्रेंड्स मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई लहसुन, अदरक और टू और थ्री पीसेस ग्रीन चिली। अब हम इन सबको मिक्स कर लेंगे और हल्का भूनेंगे। और बटर का जो टेस्ट आता है ना फ्रेंड्स, वो एकदम मस्त आता है। मान लीजिए अगर आप लोगों को इतनी मेहनत नहीं करनी है तो आप अदरक लहसुन का भी पेस्ट डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से ये भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए टू पीसेस टमाटो। ज़्यादा बारीक भी नहीं काटा है फ्रेंड्स मैंने, देख लीजिए इस साइज़ में काटा है। एक टमाटर फ्रेंड्स मैंने क्या किया है, प्योरी किया है मिक्सी में, तो उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे और मिक्स करते जाएंगे। इन दोनों चीज़ों से फ्रेंड्स क्या होता है, जो पास्ता होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। थोड़ा सा प्योरी रहता है, थोड़ा से छोटे छोटे पीसेस मुंह में आते हैं, तो इसका जो टेस्ट आता है ना वो अलग ही आता है। फ्रेंड्स अगर आपको एक चीज़ यूज़ करनी है, बारीक कटे हुए टमाटर या प्योरी, तो आप बेशक यूज कर सकते हैं। अब हम फ्रेंड्स इसमें थोड़ा सोल्ट भी डाल देंगे ताकि टमाटर जल्दी से भुन जाएं और अब हम इसको और पकाएंगे। हम इस टमाटर को तब तक भूनेंगे जब तक कि टमाटर का कच्चापन निकल ना जाए, क्योंकि ये मेन बेस है तो इसका कच्चापन निकलना ज़रूरी है। अब मैं कुकर के ढक्कन से इसको कवर कर रही हूँ, लीड नहीं लगा रही हूँ, सीटी नहीं बजा रही हूँ। आप अगर दूसरा ढक्कन यूज करना चाहें तो दूसरा भी कर सकते हैं, बस ये दो मिनट के लिए। लो मीडियम फ्लेम पर अब हम ढक्कन हटाकर चेक करते हैं। ये देखिए टमाटर रिड्यूस हो गए हैं और अच्छे से पक भी गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स तेल ऊपर आ गया, इसका मतलब टमाटर का कच्चापन निकल गया। अब बारी आती है बाकी के वेजिटेबल्स डालने की। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं डाल रही हूँ one piece chopped carrot, capsicum, one piece one piece red capsicum and आठ से दस पीसेस बीन्स के। आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और अब अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर कॉर्न्स भी डाल सकते हैं, आपको जो वेजिटेबल्स चाहिए आप अपने अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको वेजिटेबल्स को बेस के साथ पका लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक मिनट के लिए पका लीजिएगा। हम इसमें डालेंगे मसाले, one teaspoon red chilli powder, धनिया powder half teaspoon, one fourth garam masala, half teaspoon garam masala, बिल्कुल इंडियन घर का बना हुआ गरम मसाला, ताकि जो घर का और इंडियन फ्लेवर आए। आज हम बना रहे हैं indian style pasta.
इन सभी मसालों को हम भून लेंगे वेजिटेबल्स के साथ। अच्छा फ्रेंड्स, अगर आपको चाहिए तो मैगी मसाला, पेरी पेरी मसाला, ये सब आप इसमें डाल सकते हैं टेस्ट के लिए। फ्रेंड्स, बहुत सारे मसाले मिलते हैं मार्केट में। बिरयानी मसाला एक बार आप डाल के देखिएगा, उससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, मुझे पर्सनली पसंद है। अब फ्रेंड्स, मैं डाल रही हूँ two tablespoon tomato sauce and two tablespoon Schezwan sauce. अच्छा फ्रेंड्स, शेजवान सॉस आप रेडीमेड भी ले सकते हैं और घर पर भी बना सकते हैं। आप साथ में सेजवान चटनी डाल सकते हैं, लहसुन चटनी डाल सकते हैं, ये ऑप्शन साथ में ही है। बाकी मैं लहसुन चटनी की वीडियो ऑलरेडी बना चुकी हूँ, आप उसको चेक भी कर सकते हैं मेरे चैनल पर। बेसिकली आपको जितना स्पाइसी बनाना है ना, उसके अकॉर्डिंग आप सॉसेस और मसाले एडजस्ट कर सकते हैं। बेस हमारा रेडी हो गया, अब बात आती है हमारे पास्ता डालने की। यहाँ पर मैं यूज कर रही हूँ स्पायरल पास्ता थ्री कप। ये जल्दी से पक जाता है एक सीटी में और निष्ठा को पर्सनली बहुत पसंद है। मेजरमेंट मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि पानी भी आपको मेजरमेंट के अकॉर्डिंग डालना है। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थ्री कप पास्ता। फ्रेंड्स, हमें ये सब डालना है कुकर में क्योंकि कोई झंझट नहीं, ना हमें बॉईल करना है ना अलग से हमें पकाना है। और जब भी आपको बनाना है ना तो कोई सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जल्दी से झटपट बन जाएगा। सबसे इम्पोर्टेंट फ्रेंड्स चीज़ ये है, इसको हम दो मिनट के लिए भून लेंगे जो बेस बनाया है ना हमने उसके साथ, ताकि इसके मसाले और बटर वगैरह का जो फ्लेवर है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम डालेंगे इसमें सोल्ट। मैंने वन टीस्पून सोल्ट डाला है, आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हैं इसको। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पास्ता अच्छे से भुन गया है। अब बारी आती है पानी की, तो तीन कप पास्ता के लिए पानी डालना हमें टू पॉइंट फाइव कप पानी, ढाई कप पानी मैंने इसमें डाल दिया। अच्छा, दूसरी चीज़ क्या है, हमें लेवल देखना है पानी का, बिल्कुल हल्का सा लेवल ऊपर है, बस इतना ही लेवल पानी का ऊपर होना चाहिए, इससे ज़्यादा ऊपर बिल्कुल नहीं, वरना खिचड़ी बन जाएगी। ठीक है, अब ये गर्म हो गया है और बॉईल हो गया है, अब हम इसको लिड से कवर कर देंगे। अब हम इसमें एक सीटी लगने देंगे, एक सीटी लगते ही हम इसको ऑफ़ कर देंगे। मैंने एक सीटी लगते ही इसको ऑफ़ कर दिया था और ये देखिए हमारा पास्ता बिल्कुल रेडी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ऊपर स्टेप पर बिल्कुल पानी नहीं है, पूरा पानी अच्छे से अब्जॉर्ब कर लिया है और मैं आपको काफ़ी क्लोजली इसको दिखा रही हूँ। पास्ता एकदम खिला खिला है और काफ़ी फ्लेवरफुल है। मान लीजिए अगर कोई कसर रह भी गई है पास्ता में तो आप ऐसे ढक्कन से कवर करके एक से दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए बंद गैस में, तो भाप में वो और अच्छे से सेट हो जाएगा। ढक्कन हटाकर चेक करते हैं, एकदम अच्छा है, फूला फूला है। पास्ता तो खिला खिला है, लेकिन हम इसको ऐसे ही सर्व नहीं करेंगे। इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून बटर और साथ में ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मिक्स हर्ब सीजनिंग और आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, इससे भी काफ़ी यम्मी टेस्ट आता है। साथ में हम डालेंगे फ्रेश कोरिएंडर। इसको हम फिर से भूनेंगे थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care.
Guys, please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching this video.